हाँ जी, कितना beautiful people, welcome to another day and a Sunday vlog. आज संडे है तो आज थोड़ा ज़्यादा मिज़म प्लाज रहता है, बहुत डिफरेंट डिफरेंट काम भी था ऑलरेडी लाइंड अप मेरे लिए। तो जैसे ही मैंने रेस्टोरेंट ओपन किया, हमारे गेस्ट्स ऑलरेडी रेडी थे अंदर आने के लिए, तो उनके भी ऑर्डर्स लगने चालू हो गए थे। तो जैसे ही मैंने पिज़्ज़ा बेक करने के लिए डाला, मैंने बीच में थोड़ा सा टाइम निकाला ताकि मैं मेरी कोल्ड कॉफ़ी इंजॉय कर पाऊँ। तो पिज़्ज़ा बेक होने में जनरली थोड़ा सा फाइव टू एट मिनट्स लगते हैं, तो उसके बीच मैंने मेरी कोल्ड कॉफ़ी चेरिश की। और of course extra strong and extra cold important है कोल्ड कॉफ़ी ऑफ कोर्स। और uh, बहुत ज़्यादा गर्मी भी बढ़ रही है, तो मुझे मेक श्योर करना था कि मैं चेरिश करूँ मेरी कोल्ड कॉफ़ी। उसके बाद ऑफ कोर्स और ऑर्डर्स आ रहे थे, और साथ ही साथ ऑर्डर्स के बाद हमें जो था हमारी डिलीवरी मिल गई थी, हमारी जो ड्राई स्टोर की, और हमारा जो सारा राशन का सामान था वो आना था। पूरा ड्राई स्टोर एंड जो कोल्ड स्टोर का सामान था वो पूरा आ चुका था। आप देख सकते हैं इंग्रेडिएंट्स की क्वालिटी बहुत मैटर करती है हमारे लिए, तो जो भी इंग्रेडिएंट्स आते हैं वो quality wise as best as possible जो हम कर सकते हैं वो करते हैं, चाहे ऑयल हो या चाहे बाकी cream and butters and all हो। तो फिर उसके बाद जब सामान रिसीव होता है, उसके जो बिल्स होते हैं वो डबल चेक करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेक श्योर करना है कि क्या क्वांटिटी मैंने ऑर्डर की थी, क्या रिसीव हुआ है, क्या आइटम मिस आउट हुई है, कभी कभार कोई आइटम गलत आ जाती है या कम या ज़्यादा जो भी होता है वो चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस जो करंट रेट्स मुझे मिल रहे हैं आइटम्स के, मेरे इंग्रेडिएंट्स के, जो भी सामान मैं ऑर्डर प्लेस कर रहा हूँ, करंट जो प्राइसेस है वो क्या है रॉ आइटम्स के, जो प्रीवियस प्राइसेस थे वो ऑफ कोर्स जब मैंने रिसीव किया था तब मैंने चेक किया था, तो मुझे पता है क्या रेट्स चल रहे हैं मार्केट में, क्या रेट्स मेरे सप्लायर्स के थ्रू मुझे मिल रहा है, ये सब चेक करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद थोड़ी सी एडिटिंग मेरी जो क्लासेस है, जो मेरे मदर की क्लासेस है, जो मैं उनका थोड़ा सा सोशल मीडिया हैंडल करता हूँ, तो थोड़ी सी एडिटिंग कर रहा था मैं ग्राफिक्स की। उसके बाद फिर हमारा जो ऑफकोर्स जो मसाला बनाना था वो बनवा रहा था मैं, और ये मसाला बनाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है, बहुत ज़्यादा बेसिक स्टेप है, बट स्टिल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा क्रूशियल है हमारे मेन्यू के लिए, हमारे फूड के लिए। बिकॉज ये मसाला अगर अच्छा नहीं कुक होगा या अच्छा नहीं बनेगा तो हमारी कोई रेसिपी फाइनल अच्छी नहीं बनेगी, क्योंकि हर रेसिपी का जो बेस ग्रेवी है वो ये है। ये अनियन टमाटो की बनती है। ऑफ कोर्स ये बिल्कुल भी जैन नहीं है, बिकॉज इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट भी जाता है और अनियंस भी जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसको जो कुक करना, परफेक्शन से कुक करना, जो इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं वो परफेक्ट होने चाहिए, quantity, cooking technique, cooking method, हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं डिफरेंट स्टेजेस पे ये कितना डिफरेंट होता जाता है। अनियन जैसे वाइट स्टार्ट होता है तो वो कलर चेंज कैसे करते जाता है, कैसे भुनता है, कैसे डार्क गोल्डन ब्राउन होता है। उसके बाद मसाले टमाटो ऐड करने के बाद, और फिर देखिए ये जब फाइनल स्टेजेस पे कुक होकर रेडी होता है। उसके बाद ऑफ कोर्स हमारा थोड़ा और मिज़म प्लास था तो हमें वो भी कंप्लीट करना था। आप देख सकते हैं दाल मखनी भी और बाकी सारे ग्रेवीज भी मैंने चढ़ाना चालू कर दिया था। बीच बीच में हमें थोड़े ऑर्डर्स आ रहे थे, वो भी साथ ही साथ चल रहे थे। और फिर आप देख सकते हैं हमारी ग्रीन चटनी भी रेडी हो गई थी इवनिंग के लिए। उसके बाद इवनिंग का पार्ट लगाने के बाद आप देख सकते हैं मैंने इवनिंग का पार्ट लगाया of course for good vibes और बहुत अच्छे मन की शांति के लिए, माइंड की शांति के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके साथ ही साथ फिर डिनर रश हिट कर गया था हमें, तो लार्ज क्वांटिटीज़ में ऑर्डर्स आ रहे थे। आप कंटिन्यूसली देख सकते हैं ऑर्डर्स आ रहे थे लार्ज क्वांटिटीज़ में, जोमेटो ऑर्डर्स हो। आज थोड़ा सा साइलेंट था संडे के हिसाब से, थोड़ा ज़्यादा साइलेंट था आज, डिनर रश ज़्यादा नहीं था जो कि अनएक्सपेक्टेड था। तो जब डिनर रश नहीं था तो फिर मैंने थोड़े से मेरे मैंगोज़ चेरिश किए। ऑफकोर्स मैंगो का सीज़न है तो फ्रेश अल्फांसो मैंगो का आमरस बना रहा था मैं फॉर डिनर विथ पराठे। बहुत ब्यूटीफुल कॉम्बिनेशन होता ही है ये, मेरे चाइल्डहुड का कॉम्बिनेशन है। तो मैं फ्रेश आमरस बना रहा था अल्फांसो मैंगोज़ का, प्लस बीच बीच में थोड़े बाइट्स खुद भी चेरिश कर रहा था। साथ ही साथ हमारे फिर थो, थोड़ी देर बाद ऑर्डर्स आना फिर से चालू हो गए। थोड़े लेट आज रेस्टोरेंट चला अराउंड 11:30 तक, because जो हमारे गेस्ट थे वो भी बहुत ज़्यादा लेट आए कुछ, तो स्लोली स्लोली ऑर्डर्स चल ही रहे थे। और डिनर रश अनएक्सपेक्टेडली थोड़ा सा कम था आज, बट ऑफ कोर्स जो जैसा बिजनेस है उस हिसाब से बहुत अनएक्सपेक्टेड बिजनेस होता है रेस्टोरेंट बिजनेस, तो आप कभी भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। और आप देख सकते हैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में आमरस बना था आज। और आप देख सकते हैं फिर लास्ट टेबल जो हमारा आया था, और फिर लास्ट जोमेटो भी था हमारा, जिन्होंने सिंगल लस्सी ऑर्डर की। और इसी तरह हमने हमारा डे एंड किया अराउंड इलेवन थर्टी ट्वेल्व तक लग गया क्लोजिंग करते हुए। And thank you so much for watching beautiful people, hope to see you soon again.